तो हलो नमस्तिया स्थेकार केम छोग नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्देगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली मैं मैं हाँ पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गए मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोवर्ड-19 ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा लगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक्डाउन हुआ जब ये लॉक्डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम रिलेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोवर्ड-19 के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहां पर जो है वो यहीं पर रहेगा और बाहर का कोई नहीं आयागा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजटिबल्स के लिए हमारे एक बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलोमेटर दूर एक गाउं में बेजा राशन करीवने के लिए तो आज कल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो कि बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते वे उन्हें अपना मास निका लिया तो पोलीज वालने का हमसे के ये मास पेमन दूर रिटो और ये मास पेमन तो उनको समझ बा ओ गया कि जो नहीं करना था उन्हें नहीं किया यह पर आये अन्हें यह कहानी बयान की और मैंने से कहा कि यह जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वह यह आपने किया और नहायती बेवकूफी की चीज़ की ना दिमाग से निकल गया है सोचा कि बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूं जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको यह बात स तुक दाएक बात है और स्पेशली उस बिमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाउट आ जाना एक उसका सेयम खो देना होब खो देना वो उससे बरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमिन एंटी इनसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसके बात ये समझ में आ जाती कि हमने इत्यात नहीं रखा गल्दी हमसे हो गई और जो नेगिटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे ये गैरिंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को, महले से शहर को, शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मिंट ने, के बाहर मत जाओ, सोशिल कैदरिंज ना करो यही कहा है न, दोस्त यारों से ना मिलो, आइसोलेशन में रहो, घर में रहो, परिवार के साथ रहो परिवार के साथ बग गुजारो, ये सब किस के लिए, उनके लिए, नहीं, हम सब के लिए नमास पढ़ना है घर पे पड़ो, बुजापाट करनी घर पे करो, बचपर में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना, अल्ला के घर जाना है, परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग, मरना तो एक दिन सब को है, लेगिन क्या कोई मरना चाता है यह यहां पर आके यह बात चेंज कैसे हुई इंडिया के आवाम को इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो starting with your own family तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता, तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताओ, पुलीस का साथ देना, गवर्मेंट का साथ देना, डॉक्टर्स का साथ देना, जो लोग बैंकों में काम करते हैं, उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मेंट की बात नहीं सुन रहे हैं कि वो सही है गलत है करेक्ट है रॉंग है नेगिटिव सोच रहे हैं या पॉजिटिव सोच रहे हो अगर आपके आक्शन सही होते तो ये लॉक डाउन अभी तक के खत्म हो गया होता और करोना वायरिस भी अगर आप ऐसे भाहर नहीं निकलते, रूपस में, दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुट्छों पर डंडा नहीं मरतीए आपको क्या लग रहा है इसमें कि पुलीस वाले को मदा रहा है किस ने रोका है आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है, खाने पीने का सवा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ, पास में जाओ, किसने रोका है मास पहनो, कलोब्स पहनो, अकले जाओ गवर्मिन्ट ने यह وعدा किया है कि राशिन पानी सबको मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरस नहीं होगा उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो फिर भी वो अठारा अठारा गंटे काम कर रहे हैं किसके लिए काम कर रहे हैं, आपके लिए काम कर रहे हैं, और वो भी आपको रोखने के लिए नहीं, करोना वाइरिस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि ये बिमारी उच नीच, जातपात, अमीर गरी, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नह बारें और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठें और वो भी आप नहीं निबारें मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूं जो घर के बार कभी नहीं निकलते थे जब से यह बोला गया है कि घर से बार मत निकलो उन्होंने निकलना शुरू करती है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं पुलीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं नर्स अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं और बैंक में काम कर रहे हैं जिसके वज़े से आप अपने एटियम और अपने अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं अ आपने उनके पत्तर बरसा दिया, जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है, वा, वो हॉस्पिटल से भाग रहा है, भाग के जाओगे कहा, किस और भाग रहे हो, जिन्दकी के और भाग रहे है, या मौत के और भाग रहे हो, अगर ये डॉक्टर तुमारे इलाज नहीं करते और पु बच्चों को खिलाने को नहीं है, अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ, क्योंकि वो भी ये जानते हैं कि परिवार गुजर जाने से बेतर है कि ये बिना खाए पिए ये वक्त गुजर जाए, बहुत अच्छा काम हो रहा है, और ऐसा लग रहा है कि वाकई में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है, लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये विमारी भैली जा रही है, अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते, अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते, तो हजारों पुलीस वालों को, हजारों डॉक् काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पर लग गए होते चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वरवाप बड़े भादुर वाप कि इतने भादुर इतने तकत वरवाप कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उतकी अर्ति उठाओगे इतना जिगर है आपने क्यों आप यमराज और मलकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे अनननला है और राम नाम सकते है अड़ ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते है इसकी बही दो ही है एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कौई ना रहे आप रिसाट करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे न पहले और दुआ करो कि वो नौबत न आये जहां पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहे है दन्यवाद